kitchen बनाते हमेशा एक चीज़ दिमाग में रहती है कि kitchen हम carpenter से बनवाएं कि modular kitchen बनवाएं। तो आज की वीडियो देख लो, आपको सब क्लियर हो जाएगा कि carpenter से kitchen बनानी चाहिए या modular kitchen बनानी चाहिए, खर्चा कितना आएगा और क्या-क्या दिक्कतें आती हैं, लाइफ किसकी अच्छी होती है, फिनिशिंग किसकी अच्छी होती है, डिज़ाइन किसका अच्छा है, वो सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं carpenter kitchen से। जो carpenter की kitchen रहती है उसमें जो डिज़ाइन रहता है, डिज़ाइन आप पे डिपेंड रहेगा। carpenter आएगा वो आपसे पूछेगा कि इसमें डिज़ाइन क्या बनाए, मतलब पिक्स आपको दिखाएगा कि ये आप बना सकती हो, जहां आप उसको पिक्स दिखाओगे, मतलब कोई भी डिज़ाइन आपको करके नहीं देगा। तो जो आप चीज़ उसको बोलोगे शायद वो आपको उस चीज़ के लिए मना कर दे कि ये इसकी लाइफ कम है, ये अच्छा नहीं दिखेगा। तो इसमें हम कहेंगे कि डिज़ाइन इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता carpenter का एज़ कंपेयर टू जब आप modular kitchen बनाते हो। उसमें क्या होता है कि जो टीम रहेगी जो आपकी modular kitchen बनाने वाली है, भले आप फैक्ट्री में जाओ या जो modular kitchen बनाते हैं उनके पास क्या होगा, वो ड्राइंग भी बनाते होंगे, भले वो टू डी थ्री डी दोनों ड्राइंग्स आपको बना के दिखाएंगे कि आपकी kitchen कुछ ऐसे दिखने वाली है। और अगर आपको कोई भी डिज़ाइन पसंद है, लगा लो जो वो दिखाएंगे या आपने गूगल में देखा, पिंटरेस्ट में देखा, कहीं भी देखा, कुछ भी आपको वो बना के दे देंगे क्योंकि उनके पास काफ़ी ज़्यादा बड़ी टीम है। लेकिन carpenter का क्या होगा, वो लिमिटेड डिज़ाइन बना पाएगा और नई नई चीज़ों के बारे में कुछ कारपेंटर्स को नहीं पता होता है। ये हो गया कि डिज़ाइन हमेशा आपको modular kitchen में अच्छा देखने को मिलेगा। अगली चीज़ होती है मजबूती और उसकी लाइफ। तो सबसे अच्छी चीज़ ये है कि जो carpenter आपका kitchen बनाएगा, जो एक्सपीरियंस carpenter रहेगा, वो सही तरीके से हर चीज़ मजबूती से लगाएगा। मतलब लगा लो आपके सामने वो प्लाई बोर्ड यूज़ कर रहा है, आपने उसको बोर्ड जो लाके दिया जिसकी लाइफ 20 साल की है, तो वही बोर्ड वो लगाएगा। जो आपने हिंजेस लाके दिए, जहाँ जो भी आपने कहा वही मटेरियल आपके सामने लग रहा है, क्योंकि kitchen आपके सामने बन रही है। लेकिन क्या होता है, जो modular kitchen बनती है, जो फैक्ट्री में modular kitchen बन रही है, उसमें क्या होगा, आपने एक डिज़ाइन चूज़ कर लिया, उन्होंने मटेरियल की स्पेसिफिकेशन भी बता दी कि ये ये मटेरियल रहेगा। लेकिन कुछ फैक्ट्री क्या करती हैं, या लोकल आप किसी modular kitchen बनाने के पास चले जाओगे, वो दिखाएंगे कुछ और कुछ लगा देंगे। लगा लो कि उन्होंने वी डब्ल्यू पी प्लाई जो होती है अच्छी होती है, वाटरप्रूफ प्लाई है, वो दिखाई आपको, लगा दी बी डब्ल्यू आर, तो दिक्कत हो गई ना, मतलब उसका प्लाई का आधा रेट होता है, तो वो वहाँ पैसे बचा सकते हैं। तो इस चीज़ में आप धोखा खा सकते हो। लेकिन carpenter से अगर kitchen बनाओगे तो वो आपके सामने सब मटेरियल लगा रहा है, फेविकोल जो भी है मटेरियल वो आपके सामने लगेगा, तो वहाँ थोड़ी बहुत दिक्कत रहती है। लेकिन हर कंपनी नहीं करती, लेकिन कुछ कंपनी ये सब कर देती हैं। अगली बात होती है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हमें modular kitchen में क्या चाहिए होती है, वो होती है फिनिशिंग।
जो carpenter kitchen बनाएगा तो उसमें फिनिशिंग में मैं कहूँगा दस में से सात आठ नंबर ही रहते हैं। बाकी अगर जो modular kitchen फैक्ट्री से बन के आ रही है उसमें दस में से दस होंगे। क्यों मैं बताता हूँ। देखो फिनिशिंग जो carpenter carpenter बनाता है, हमारा लेमिनेट जो माइका होता है या लेमिनेट बोलते हैं, वो चिपकाता है तो उसमें बबल वो रह ही जाता है। एक ना एक पीस आप देखना कहीं ना कहीं बबल रहा होगा, भले वो लेमिनेट लगा रहा है भले वो एक्रेलिक शीट लगा रहा है, तो दिक्कत आ ही जाती है। लेकिन जो फैक्ट्री में फिनिशिंग होती है, जो भले वो लेमिनेट लगा रहे हैं भले वो एक्रेलिक शीट लगा रहे हैं, उसमें फिनिशिंग 100% आएगी आएगी ना बबल रहेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मशीनरी यूज़ हो रही है, काफ़ी ज़्यादा चेक्स होते हैं। अगर बाई चांस किसी मशीन में या किसी carpenter से वहाँ रह गया तो उसको रिजेक्ट करके दूसरा मटेरियल लगाएंगे वो, कि आपको जो फिनिशिंग मिले एकदम अच्छी फिनिशिंग मिले, तो फिनिशिंग में हमारी modular kitchen आगे निकल जाती है। Carpenter उतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं निकाल पाते हैं कुछ carpenter. जो भी बात मैं carpenter की कर रहा हूँ, हर एक carpenter की बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ carpenter की दस में से दो तीन carpenter अच्छे होते हैं। अगली चीज़ है कन्वीनियंस की। कन्वीनियंस क्या हो गया हम आपका कि जब आप घर पे carpenter से kitchen बनाते हो, होता क्या है, मटेरियल यहाँ वहाँ पड़ा रहता है, कभी उसका फेविकोल कम ख़त्म हो रहा है, कभी हिंजेस ख़राब निकल रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, तो उसमें क्या रहेगा, आपको मार्केट से सामान ला के देना पड़ेगा। फिर क्या हो रहा है, सामान गिरा हुआ है चारों तरफ, तो टाइम भी ज़्यादा ही लग जाता है और गंद वगैरह भी पड़ा रहता है। लेकिन modular kitchen में क्या होगा, एक बार वो आएगा, आपकी ड्राइंग बन गई, मेजरमेंट लेके जाएगा और फिर वहाँ से बन के आएगा और एक दो दिन में वो फिटिंग करके चल जाएगा। ना आपको बोर्ड लाने की ज़रूरत है, ना हिंजेस लाने की ज़रूरत है, ना गंद पड़ेगा, ईजी से आपका काम हो जाएगा। उसमें आप बाकी काम करवा सकते हो, लाइक जो पीछे इलेक्ट्रिक का काम हो गया, प्लम्बिंग का काम हो गया, वो kitchen में करवा सकते हो। लेकिन जब carpenter kitchen बना रहा है तो सिर्फ carpenter का ही काम हो सकता है। अगली चीज़ क्या होती है, carpenter जो kitchen बनाता है, लगा लो आपके जो काउंटर है, काउंटर में थोड़ा बहुत अंडुलेशन है, ऊपर नीचे है काउंटर, या कोई कॉर्नर आगे पीछे है, तो carpenter जब बना रहा है तो उसके हिसाब से वो एडजस्टमेंट कर देता है कि ये छोटा चाहिए तो यहाँ छोटा बन जाएगा। लेकिन होता क्या है, जब आप modular kitchen मेजरमेंट करके लेके गए होते हैं तो अगर बाद में कोई दिक्कत आए, क्योंकि सब कुछ बन के आ रहा है, तो अगर थोड़ी आपको चेंजेस करनी है बाद में तो वो चेंजेस हो नहीं पाएंगी। आपको कॉर्नर नहीं चाहिए था, थोड़ा छोटा चाहिए था, तो चेंजेस पॉसिबल नहीं होती है। लेकिन जब carpenter kitchen बना रहा होता है तो आपको अगर थोड़ी कॉस्ट कटिंग करनी है तो वहाँ कॉस्ट भी कट कर सकते हो, थोड़ी चेंज करना है वो भी कर सकते हो। लेकिन modular kitchen के केस में ये नहीं होता। एक बार मेजरमेंट हो गई, कोई चेंज नहीं होगी, जो मटीरियल आएगा वही लगा तो लगा, नहीं लगा तो आपको उसका एक्स्ट्रा कॉस्ट देना पड़ता है। फिर अगली चीज़ होती है, जब carpenter kitchen बनाता है तो उसमें कोई गारंटी नहीं होती है। लगा लो उसने बोर्ड लगा के चला गया, आपके जो हिंजेस रहते हैं, डड्डू कब्जे हैं, वो निकल रहे हैं, तो वो ठीक करने दोबारा नहीं आएगा। एक बार आ गया आ गया।
जहाँ आपके चैनल लूज हो गए हैं तो वो ठीक करने एक बार आ गया तो आ गया, वो भी नहीं आते। जब एक बार बन के चले गए वो तो दोबारा आप फ़ोन भी नहीं उठाना बंद कर देंगे वो, अगर नोट नहीं होगा तो। लेकिन इसमें क्या होता है, फैक्ट्री जो modular kitchen रहती है, जो जहाँ कोई कंपनी modular kitchen बना रही है, वो गारंटी देते हैं आपके डड्डू कब्जे की, आपके चैनल की, जहाँ आपके मायके की, जहाँ जो बाहर की बोर्ड है, हर चीज़ की देते हैं। अगर वो फूल गया या कुछ भी दिक्कत आती है, कुछ लगा लो उन्होंने, जब आपने उनसे डिज़ाइन करवाना तब बात होती है कि इसका हम एक साल की गारंटी देते हैं, इसकी छः महीने की, इसकी दो साल की, तो वो आपके पास पड़ा होता है। तो अगर कुछ होता है तो आप उनको बुला सकते हो, वो प्रॉपर से सही करके दे देंगे। लेकिन जब carpenter बना के चला गया, एक महीने बाद भी ख़राब होता है तो वो वापस नहीं आएगा। तो ये दिक्कत हमें carpenter kitchen में रहती है। अभी बात है पैसों की, तो कॉस्ट की अगर हम बात करें, जब हम carpenter से modular kitchen बनाते हैं तो वो हमें काफ़ी ज़्यादा सस्ती पड़ती है as compare to modular kitchen. Modular kitchen 20 से 30 परसेंट हमें महंगी पड़ेगी। एग्जाम्पल लेते हैं, जो लैमिनेट की लैमिनेट माइका लगवाते हैं modular kitchen में, जो उसका modular kitchen रहती है वो हमें 1100 से 1200 रुपया पर स्क्वायर फीट पड़ती है with material, labour plus with material. और एक्रेलिक लगाते हैं तो हमें 1900 से 2100 पर स्क्वायर फीट पड़ रहा है विद मटेरियल, लेबर भी आ गया, मटेरियल भी आ गया। लेकिन जब हम मशीन फैक्ट्री से बनाते हैं modular kitchen, तो अगर आप सिर्फ लैमिनेट और माइका की बनाने जाओगे तो 1600 से 1700 रुपया पर स्क्वायर फीट आपको देना पड़ेगा। फिनिशिंग मिल रही है, डिज़ाइन मिल रही है, लेकिन पैसे आपको ज़्यादा देने पड़ेंगे। अगर एक्रेलिक लगाते हो तो आपको तेईस सौ से चौबीस सौ रुपया पर स्क्वायर फीट खर्चा पड़ जाएगा। तो इतना खर्चा पड़ जाता है अगर फैक्ट्री से बनाते हो या खुद से modular kitchen बनाते हो। अब मैं बताता हूँ आपको करना क्या है कि आपकी kitchen सही से बने, ना आपको पैसे देने पड़े ज़्यादा, ना दिक्कत रहे। तो उसके लिए सबसे पहली चीज़ आपको करनी है carpenter. सब कुछ डिपेंड होता है हमारे carpenter पे। तो आपको करना क्या है, carpenter ऐसा ढूंढना है जिसको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो modular kitchen का। देखो उसका पुराना काम भी आपको देखना है, मतलब दो तीन साइड उसकी विजिट करो, आपको देखो जाके कि उसने एक्रेलिक से कैसा काम किया है, लैमिनेट से कैसा काम किया है, फिनिशिंग कैसी है। क्योंकि kitchen जो एक्सपीरियंस kitchen वाला होगा, एक्सपीरियंस carpenter होगा, वो साथ में तीन चार काम कर रहा भी होगा और तीन चार काम हुए भी होंगे आसपास के आपके एरिया में। तो आपको वहाँ उसका जाके काम देखना है। जब एक बार काम देख लिया उसके बाद आपको डिज़ाइन फाइनलाइज करवाना है। भले आप उससे ड्राइंग बना लो या कहीं और से ड्राइंग बना लो, उसको दिखा लो, ड्राइंग आपकी फाइनलाइज होनी चाहिए कि यहाँ मेरा ये आना चाहिए, यहाँ मेरे ये आना चाहिए, यहाँ मेरे कपबोर्ड रहेंगे, यहाँ ये रहेगा। तो अगर डिज़ाइन फाइनलाइज हो तो देखने में अच्छा लगता है। फिर उससे बात कर लो कि आप एक्रेलिक बना के दोगे या लैमिनेट, तो फिनिशिंग चांसेस अच्छे होते हैं कि अच्छा carpenter होगा तो अच्छी kitchen आपको बना के देगा। तो ये चीज़ होती है। आपको अगर सस्ते में kitchen बनानी है, एक्सपीरियंस carpenter लाओ, डिज़ाइन खुद से फाइनलाइज कर लो, भले पिक्स दिखा लो, क्योंकि वो जो एक्सपीरियंस carpenter होगा वो आपको प्रॉपर से बना देगा। जो मैंने बातें बताई कि carpenter क्या क्या होता है, वो तीन चार carpenter होते हैं कि जिनको नया काम शुरू किया या फिनिशिंग में जल्दी होती है, ये सब दिक्कतें रहती हैं। तो दोनों के ड्रॉबैक्स भी हैं, दोनों के एडवांटेजेस भी हैं। तो आपको आइडिया लग गया है कि क्या क्या चीज़ें दोनों में आपको मिलेंगी, क्या नहीं मिलेंगी और कैसे आप बना सकते हो अच्छे से। बस carpenter एक्सपीरियंसड होना चाहिए। मटेरियल का नॉलेज आजकल यूट्यूब से मिल जाता है, आपको गूगल से मिल जाता है, वो ले लो, बाकी carpenter आपको बता ही देगा। अभी मैं लेता हूँ अलविदा। मेरे ख्याल में आपको आइडिया लग गया होगा कि modular kitchen में क्या मिलता है और carpenter के kitchen में क्या मिलता है। तो ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बेल आइकन दबा के रखना।